Hello everyone, Ritu Khanna good life में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Dum aloo, जो हम बिना अदरक और लहसुन प्याज के बनाएँगे। हमने ये आलू लिए हैं, जिनको हमने नमक वाले पानी में उबाल लिया है। हमने इनको हाफ़ बॉईल करना है। हमने इनको हाफ़ बॉईल करना है और अब अब इनको फोक लेकर प्रिक कर रहे हैं। हमने इनको अच्छे से प्रिक करना है, जिससे हम जब इन्हें फ्राई करें और इनका मसाला तैयार करें तो मसाला इसके अंदर चला जाए। प्रिक करने के बाद हम इनको तेल में तल लेंगे। हमने इनको प्रिक कर लिया हुआ है। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे और तेल को गर्म कर लेंगे। हमने ये तेल ले लिया है और इसको अच्छे से गर्म कर लिया है। हम इन आलूओं को सरसों के तेल में बना रहे हैं। अब तेल गर्म करने के बाद हम इन आलूओं को अच्छे से इसमें तल लेंगे। हमने इन आलूओं को मीडियम आंच पर ही तलना है। ये देखिए हमारे जो आलू हैं वो तल चुके हैं और गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। अब हम इनको निकाल लेते हैं। हमने इन आलूओं को तेल में से निकाल लिया है। अब हम इसके बाद ग्रेवी तैयार करेंगे। ये देखिए हमारे आलू जो हैं तलकर तैयार हो चुके हैं। अब हम ग्रेवी बनाने के लिए एक बाउल में दही डालेंगे। ये दही डालना है बाउल के अंदर हमने। हमने ये एक कटोरी दही बाउल में डाल दिया है। अब हम डाल रहे हैं इसमें हल्दी, लाल मिर्च, गरम मसाला, धनिया, नमक। ये सारे मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं।
मिक्स कर लेते हैं।
अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया हुआ है। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे और उसमें हम डालेंगे जीरा, तेज़पत्ता, लाल मिर्च, हींग
एक बड़ा चम्मच
और एक चम्मच सौंफ का। हम इनको अच्छे से भून लेंगे। इनको भूनने के बाद हम इसमें दही की ग्रेवी डालेंगे, जो हमने मसाला तैयार किया है। अब हम इसको डालेंगे इसमें और हमने इसको लगातार चलाना है।
जब इसमें उबाल
अगर हम इसको लगातार नहीं चलाएँगे तो हमारा दही जो है वो फट जाएगा और ग्रेवी ख़राब हो जाएगी। तो आप इसे एक उबाल आने तक लगातार चलाएँ। इसमें उबाल आ चुका है। अब हम इसमें आलू डालेंगे।
आलू डाल लेते हैं।
ये देखिए, अब हम इसमें आलू डाल रहे हैं। हम इसमें एक एक करके सारे आलू डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इन इन आलूओं को ढककर 15 से 20 मिनट तक धीमी आंच पर पकाएँगे और बीच-बीच में चेक करते रहेंगे।
दस से
अब हमने इनको ढक दिया है।
दस
अब बीच-बीच में चेक करते रहेंगे और 15 से 20 मिनट तक हमने इनको पकाना है।
करते रहेंगे।
अगर आप इसमें ग्रेवी चाहते हैं तो आप थोड़ा सा पानी और ज़्यादा डाल सकते हैं।
अब हम अपने आलूओं को चेक कर लेते हैं।
10-15 मिनट हो चुके हैं, हमारे आलू जो हैं तैयार हो चुके हैं। हमने इन आलूओं को ड्राई रखा है।
वगैरह शामिल
आप ग्रेवी के साथ बनाना चाहते हैं तो थोड़ा पानी डाल सकते हैं।
ये आधा चम्मच चीनी इसमें डाल रहे हैं।
अब हम इसमें एक चम्मच चीनी डाल रहे हैं।
यह
ये ऑप्शनल है, पर यह इसके स्वाद को बैलेंस कर देती है। क्योंकि दही खट्टा होता है तो चीनी डालने से इसका स्वाद बैलेंस हो जाता है।
हमारे Dum aloo तैयार हैं। अब हम इनको सर्व करते हैं।
फ्रेंड्स, इस सब्ज़ी में थोड़े से तेज़ मसाले डलते हैं तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा।
हो चुके हैं।
अब हमारी सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। हम इसको रोटी, चावल, फुलके के साथ खा सकते हैं।
अगर आप इन्हें करना चाहते सकते हैं और ग्रेवी
आशा करती हूँ आपको यह रेसिपी अच्छी लगी होगी।
ग्रेवी भी बना सकते हैं।
Thank you.
आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। Tasty, thank you.